आज हम बात करने वाले हैं कि आप अपने फ़ोन की Gallery या फिर आप अपने फ़ोन की एल्बम पर लॉक कैसे लगा सकते हैं या फिर पासवर्ड कैसे लगा सकते हैं। तो आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। तो अपने फ़ोन की Gallery या फिर एल्बम को लॉक करने के लिए आप सबसे पहले अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन करिए। सेटिंग्स को ओपन करने के बाद नीचे स्क्रॉल करके ऐप्स का एक ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक करिए और आपको एक ऑप्शन यहाँ पर मिलेगा ऐप लॉक के नाम से। तो अगर ये ऑप्शन आपको नहीं मिलेगा तो अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन करने के बाद ऊपर आपको मिलेगा सर्च सेटिंग्स का ऑप्शन, तो सर्च सेटिंग्स पे क्लिक करिए। उसके बाद आपको सर्च करना है यहाँ पर ऐप लॉक और उसके बाद आप देख सकते हैं सर्च में ये वाला ऑप्शन आएगा। अगर ये सर्च करने पर नहीं आएगा तो आपको टाइप करना है ऐप इनक्रिप्शन और आप देख सकते हैं ये वाला ऑप्शन ये टाइप करने पर आ जाएगा। तो जैसे कि आप देख सकते हैं दोनों में से एक नाम से आपके फ़ोन में ये ऑप्शन मिलेगा। तो जब आपको सर्च में ये ऑप्शन मिल जाएगा तो ऐप लॉक पे क्लिक करिए। अब उसके बाद इसे ऑन करने के लिए टर्न ऑन पे क्लिक करिए। जो लॉक आपको सेट करना है वो एंटर करिए। चेंज पासवर्ड पे क्लिक करके पिन या फिर पासवर्ड आप सेट कर सकते हैं। तो जैसे कि हम ये लॉक लगाएंगे तो उसके बाद फिर से एंटर करिए कंफर्म करने के लिए। उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करिए। अब उसके बाद यहाँ पर not now करेंगे और दो तीन सेकंड का वेट करने के बाद यहाँ पर फिर से आप not now करिए और उसके बाद ये सारे एप्लीकेशंस को अगर आपको लॉक करना है तो कर सकते हैं। तो जैसे कि हम यहाँ पर सबको अनसेलेक्ट करेंगे, यूज़ ऐप लॉक पे क्लिक करके अपना फिंगर लगाइए। अब यहाँ पर सारे एप्लीकेशन आ जाएंगे। अब आप सर्च कर लीजिए यहाँ पर Gallery या फिर एल्बम। ऊपर आप सर्च पे क्लिक करके भी सर्च कर सकते हैं। तो जैसे कि Gallery टाइप करेंगे तो आपको मिलेगा Gallery, तो यहाँ से भी आपको मिलेगा Gallery. तो यहाँ से इसके सामने इसे चालू करिए इस ऑप्शन को। अब उसके बाद आप चेक कर सकते हैं Gallery को ओपन करके आपकी Gallery पर लॉक यानी कि Gallery पर पासवर्ड लग जाएगा। तो इस तरह से आप अपने फ़ोन की Gallery ko lock कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।